नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? आशा करता हूँ आप सभी ठीक और अच्छे होंगे। मैं हूँ आपका अपना दोस्त वीरेंद्र खजूरिया और आप देख रहे हैं INDEPTH। दोस्तों, इस लेक्चर सीरीज़ में हम डिस्कस करेंगे publiceconomics के बारे में, जिसका फर्स्ट टॉपिक जो था market failure and remedial measure, asymmetric information, public goods and externality. ये मैंने आपको इन्वायरमेंटल इकोनॉमिक्स में करवा दिया था, आप वहाँ पे जाकर इसको देख सकते हो। दूसरा टॉपिक जो ugc NET JRF economics में पूछा गया है publiceconomics का, वो है regulation of market, collusion and consumer welfare करके, ठीक है। तो इसी को डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में। चलो इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले समझेंगे कि Collusion होता क्या है, उसके बाद कंज्यूमर वेलफेयर पढ़ेंगे और फिर डिस्कस करेंगे कि कैसे रेगुलेशन कौन-कौन सी लाई जाती है मार्केट में ताकि Collusion को ख़त्म किया जा सके, ठीक है। तो Collusion क्या होता है? Collusion एक इलीगल और अनइथिकल प्रैक्टिस होती है जिसमें फर्म्स या कंपटीटर क्या करते हैं, कोऑपरेट करते हैं रेदर देन कम्पीट, ठीक है। कम्पीट ना करके करते हुए क्या करते हैं, कोऑपरेट करते हैं एक दूसरे के साथ, ठीक है। एक सीक्रेट एग्रीमेंट्स बनाते हैं या अरेंजमेंट करते हैं फर्म से एक दूसरे के बीच में ताकि वो मैनिपुलेट कर सकें मार्केट कंडीशन को और रिस्ट्रिक्ट कर सके कंपटीशन को, ठीक है। तो उससे नुकसान किसको होता है? कंज्यूमर वेलफेयर को नुकसान होता है, कंज्यूमर वेलफेयर कम होती है और कंपटीशन भी क्या होता है, कम होता है और ख़त्म हो जाता है। और बेनिफिट किसको होता है? जो Collusion पार्टनर होते हैं उनको होता है, ठीक है। उनका प्रॉफिट ज़्यादा बढ़ता है थ्रू वो सबसे ज़्यादा जब प्राइस चार्ज करेंगे तो उनका प्रॉफिट ज़्यादा बढ़ता है, ठीक है। तो इसीलिए Collusion बनते हैं। अगर कंपटीशन होगा तो प्राइस कम मिलेंगे, उनका प्रॉफिट कम होगा, कंज्यूमर की वेलफेयर ज़्यादा होती है, ठीक है। तो ये रिमेंबर रखना है आपको। तो Collusion जो होता है बड़ी सारी फॉर्म्स में जो देखने को मिलता है, तो जाए हो सकता है वो प्राइस फिक्सिंग के ज़रिए हो सकता है, मार्केट शेयरिंग के ज़रिए, बिड रिगिंग के ज़रिए और आउटपुट रिस्ट्रिक्शंस के ज़रिए, ठीक है। तो अब हम डिस्कस करते हैं वन बाय वन इन सभी फॉर्म ऑफ Collusion को, ठीक है। तो फर्स्ट फॉर्म ऑफ Collusion होती है price fixing. Most important form of Collusion होती है ये, ठीक है। और सबसे कॉमनली हमें देखने को मिलती है ये Collusion प्राइस फिक्सिंग। यहाँ पे क्या होता है कि जो कंपीटिंग फर्म होती हैं वो एग्री कर देती हैं कि एक सेट करेंगे प्राइस एक सर्टेन लेवल में, ठीक है, जो मार्केट फोर्सेस को अलो नहीं करेगा कि डिटरमाइन करे प्राइस, बल्कि कौन करेगी, एक Collusion के थ्रू जो है प्राइस फिक्स किया जाएगा, ठीक है। इस वजह से ही क्या होता है कि प्राइस कंपटीशन कम हो जाएगा या एलिमिनेट हो जाएगा और फाइनली हार्म कौन होगा, कंज्यूमर होगा, क्योंकि उनको क्या करना पड़ेगा, ज़्यादा प्राइस देना पड़ेगा एज कंपैरिजन टू जब मार्केट डिटरमाइन करती प्राइस को, तो ल-, सारी कंपीटिंग फर्म जो एक दूसरे के साथ कंपीट करती और प्राइस डाउन आता, बट जब कॉपरेशन हो जाता है तो प्राइस फिक्स कर दी जाती है Collusion के द्वारा, तो तब क्या होगा, बेनिफिट होगा Collusion पार्टनर्स को और हार्म कौन होगा, कंज्यूमर होगा, कंज्यूमर वेलफेयर कम होगी, कंपटीशन कम होगा, ठीक है। सेकेंड फॉर्म ऑफ Collusion होता है मार्केट शेयरिंग, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि फर्म्स जो होती हैं वो एग्री कर देती हैं कि हम कौन सी मार्केट जो है आपस में शेयर करेंगे, ठीक है।
और या कौन से कंज्यूमर्स हमें मिलेंगे, कौन कौन से कोल्यूजन, जो कोल्यूजन पार्टनर होते हैं उनको कंज्यूमर डिवाइड कर दिए जाते हैं, एक एरिया डिवाइड कर दिया जाएगा, टेरिटरी डिवाइड कर दी जाएगी या प्रोडक्ट डिवाइड कर दिया जाएगा कि कौन सी फर्म कौन सा प्रोडक्ट प्रोड्यूस करेगी, ठीक है। तो उसी के बेसिस पे कौन से कंज्यूमर किस फर्म के पास जाएंगी वो भी हो जाता है। तो जिस वजह से क्या होता है कि वो अपने अपने जो है प्राइसेस चार्ज कर सकते हैं। अगर एक सेपरेट प्रोडक्ट हर एक फर्म बनाएगी तो जिस वजह से अब जो कंज्यूमर जिस प्रोडक्ट को कंज्यूम करता होगा वो उसके पास जाएगा, वो जितना मर्जी प्राइस चार्ज कर सकता है। तो इस वजह से क्या होगा, कंज्यूमर चॉइसेस कम हो जाएंगी, उन पे इम्पैक्ट पड़ेगा, उनकी वेलफेयर कम हो जाएगी कंज्यूमर की, और बेनिफिट किसको होगा, कोल्यूजन पार्टनर्स को होगा, ठीक है। तो थर्ड फॉर्म ऑफ कोल्यूजन कौन सा होता है, बिड रिगिंग होता है, ठीक है। तो ये भी एक फॉर्म ऑफ कोल्यूजन है। ये कहाँ पे देखने को मिलता है, जनरली पब्लिक प्रोक्योरमेंट को आ, में और बिडिंग प्रोसेस में देखने को मिलता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जो कंपीटिंग फर्म होती हैं, ठीक है, तो वो एडवांस ही एग्री हो जाती हैं कि कौन ये बिड लेगा, ठीक है, कौन ये विन करेगा, जिस वजह से मैनिपुलेट किया जाता है प्राइस को और रिड्यूस होता है कंपटीशन, ठीक है। तो जनरली हम जो जैसे कोई प्रोजेक्ट देने होते हैं सरकार ने, तो वहाँ भी हमें देखने को मिलती है बिड रिगिंग, जहाँ पे क्या हो जाता है कि जो बिड होनी होती है वो एक्चुअल में पहले ही हो जाती है कोलिजन के थ्रू, बिड की कौन जीतेगा इसको पहले डिसाइड हो जाता है। तो जो भी प्रोजेक्ट जो होता है कौन से ठीक है कंट्रैक्टर को मिलेगा वो एडवांस में तय कर दिया जाता है, और जिस वजह से सरकार पे उसको जो बेनिफिट होना था बिड का, बिडिंग का, वो नहीं मिल पाता और एक अच्छे पैकेज के साथ वो प्रोजेक्ट उस कंट्रैक्टर को मिल जाता है, ठीक है। तो ये भी एक नुकसान है किसका, कोलिजन का, और ये वन ऑफ द फॉर्म है क्या, किसकी, कोलिजन की, कौन, बिड रिगिंग। फिर होता है फोर्थ फॉर्म ऑफ कोलिजन होता है आउटपुट रिस्ट्रिक्शंस। इसमें क्या करता है, क्या होता है कि जो फर्म्स होती हैं वो एग्री कर देती हैं कि कितनी प्रोडक्शन कितनी आउटपुट होगी, ठीक है। तो इधर स्कार्सिटी क्रिएट की जाती है प्रोडक्शन में, जिस वजह से प्राइसेस ज़्यादा होती हैं, सप्लाई कम होती हैं, और कोलूडिंग जो फर्म होती हैं उनका प्रॉफिट बढ़ता है और कंज्यूमर वेलफेयर जो है वो कम हो जाती है। तो ये भी एक one of the form collusion है, कौन सी, आउटपुट रिस्ट्रिक्शंस। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, और जनरली दो most important type of collusion होते हैं, वो कौन कौन से होते हैं, हॉरिजॉन्टल कोल्यूजन और वर्टिकल कोल्यूजन। इनको डिस्कस करते हैं हॉरिजॉन्टल कोल्यूजन और वर्टिकल कोल्यूजन को कि ये क्या है, ठीक है। हॉरिजॉन्टल कोल्यूजन की बात करें तो इसमें क्या होता है, ये कोल्यूजन होता है उन फर्म्स में जो सेम लेवल पे ऑपरेट होती हैं या same level of supply chain में ऑपरेट होती हैं, ठीक है। और ये डायरेक्ट कॉम्पिटिटर जो होते हैं उनको कहते हैं हॉरिजॉन्टल कोल्यूजन। उनके बीच में जो एग्रीमेंट होता है, जो डायरेक्ट कॉम्पिटिटर के बीच में एग्रीमेंट जो होगा उसको कहेंगे हॉरिजॉन्टल कोल्यूजन, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि जो ये वाले कंपटीटर होते हैं हॉरिजॉन्टल कोल्यूजन की, ये कम्पीट करते थे पहले, बट अब ये क्या करते हैं, अगर कोल्यूजन बना देंगे तो जिस वजह से भी ये मार्केट शेयरिंग के थ्रू हो सकता है, प्राइस फिक्स कर सकते हैं, या अलग अलग हमने फॉर्म पीछे चार फॉर्म देखे उसके थ्रू ये क्या कर सकते हैं, प्राइसेस को ज़्यादा चार्ज कर सकते हैं और प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा अर्न कर सकते हैं। वर्टिकल कोल्यूजन में क्या होता है कि यहाँ पे क्या होता है कि जो कोऑपरेशन होता है वो different level of supply chain के बीच में होता है, ठीक है। तो कैसे हो सकता है, फॉर एग्जांपल मैन्युफैक्चरर और होलसेलर के बीच में कोलिजन हो सकता है, ठीक है, होलसेलर और रिटेलर के बीच में हो सकता है। तो इस तरीके के जो होते हैं, ठीक है, कोलिजन, उसको कहते हैं वर्टिकल कोलिजन, ठीक है। तो सबसे पहले ये देखो ना क्या आता है, ये जैसे आ गया मैन्युफैक्चरर, ठीक है, इसके नीचे आ जाता है होलसेलर, ठीक है, उसके नीचे आता है रिटेलर, ठीक है। तो ये जो कोलिजन बना इन तीनों के बीच में उसको कहते हैं वर्टिकल कोल्यूजन, ठीक है। तो है ना, वर्टिकल फॉर्म में होता है, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल में जब होगा मैन्युफैक्चरर, मैन्युफैक्चरर एक मैन्युफैक्चरर दूसरे मैन्युफैक्चरर के साथ अगर कोलिजन करता है तो उसको कहते हैं हॉरिजॉन्टल कोल्यूजन, ठीक है। तो मैन्युफैक्चरर इधर भी आ सकता है, ये देखो यहाँ समझा देता हूँ आपको, ये देखो मैन्युफैक्चरर इधर आया और इधर दूसरे मैन्युफैक्चरर के साथ अगर वो कोलिजन बनाता है तो उसको कहते हैं हॉरिजॉन्टल। और मैन्युफैक्चरर जब किसके साथ, होलसेलर के साथ या रिटेलर के साथ बनाता है कोलिजन तो उसको कहते हैं वर्टिकल कोल्यूजन, ठीक है। तो होप आपको ये भी अंडरस्टैंड हो चुका होगा। अब समझते हैं हम कंज्यूमर वेलफेयर के बारे में कि कंज्यूमर वेलफेयर क्या है। कंज्यूमर वेलफेयर क्या है कि जब कंज्यूमर को वैरायटी ऑफ चॉइसेस की एसेस मिल सकती है, फेयर प्राइसेस उसको जो भी वो कंज्यूम करता है किसी भी चीज़ को, गुड्स को या सर्विसेज को, तो उसको एक फेयर प्राइसेस देने को मिलते हैं, ऐसा हो, या क्वालिटी प्रोडक्ट उसको मिले और एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन जब उसके पास होती है तो हम कह सकते हैं कि कंज्यूमर वेलफेयर बहुत अच्छे तरीके से हो रही है, ठीक है। तो इसी वजह से ये मेज़र करता है कि कितना कंज्यूमर वेल और सर्व किया गया है मार्केट प्लेस में और कितनी वैल्यू उसने ड्राइव की कंजप्शन से। तो यहाँ से भी हम कंज्यूमर वेलफेयर का पता कर सकते हैं, ठीक है। तो कंज्यूमर वेलफेयर दोबारा से बोल देता हूँ, ठीक है। आ, क्या मतलब है कि कंज्यूमर के पास बहुत सारी वैरायटी ऑफ चॉइसेस हैं, फेयर प्राइसेस उसको मिल रहा है, ठीक है, फेयर प्राइसेस देता है तभी वो कंज्यूम करता है, क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट मिलते हैं, जब एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन उसके पास से होती है तो हम कहेंगे कि कंज्यूमर वेलफेयर है वो बहुत अच्छी है। अगर अपोजिट केस में ऐसा नहीं होता तो कंज्यूमर वेलफेयर कम होती है, ठीक है। तो अब किस तरीके से रेगुलेशन ऑफ मार्केट किस तरीके से होता है, किस तरीके से रेगुलेट किया जा सकता है कोलिजन को, इसको डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो रेगुलेशन ऑफ मार्केट एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि फेयर कंपटीशन लाया जा सके और प्रोटेक्ट किया जा सके किसको, कंज्यूमर वेलफेयर को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ा बढ़ाया जा सके या उसकी जो वेलफेयर हो रही थी कंज्यूमर्स की उसको प्रोटेक्ट किया जा सके या उसकी जो डेटोरेट हो रही थी कंज्यूमर वेलफेयर उसको ऐसा ना होकर वेलफेयर को प्रमोट किया जाए, ठीक है। तो कौन-कौन से इश्यूज़ हैं बहुत सारे इशूज़ को रेगुलेट करता है। में से ही एक इशू है जो ठीक है one of the form of collusion तो उसको किस तरीके से रेगुलेट किया जा सकता है, जो फ्री मार्केट या कंपटीशन या या सोशल वेलफेयर या कंज्यूमर वेलफेयर को कम करता है, कौन करता है? कोल्यूजन। तो अब किस तरीके से हम प्रिवेंट कर सकते हैं कोल्यूजन को, ठीक है, जो एंटी कॉम्पिटिटिव बिहेवियर को प्रमोट करता है और प्रोटेक्ट करता है, ठीक है, और किस तरीके से प्रोटेक्ट करें फेयर कंपटीशन को मार्केट में। दोबारा से बोल देता हूँ कि मार्केट को रेगुलेट किस तरीके से किया जाए या किस तरीके से कोलिजन को रेगुलेट किया जाए जो प्रमोट करता है लेस कंपटीशन और रिड्यूस करता है कंज्यूमर वेलफेयर को, ठीक है। तो फर्स्ट मेजर लिया जा सकता है एंटी ट्रस्ट लॉज बना के, ठीक है। बहुत सारी कंट्रीज़ में कुछ लॉज हैं, रेगुलेशन है जो प्रोटेक्ट करते हैं एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस को, और जिसमें कौन सी आती है, कोल्यूजन आती है, ठीक है। तो इसमें एक प्रॉपर लॉ डिफाइन किए जाते हैं और स्पेसिफिक फॉर्म ऑफ कोलिजन के अगेंस्ट वो प्राइस फिक्सिंग हो सकता है, जैसे प्राइस फिक्सिंग के थ्रू कोलिजन होती है उसके अगेंस्ट हो सकते हैं, market sharing, bid rigging, output restriction के अगेंस्ट जो लीगल फ्रेमवर्क देते हैं और रेगुलेट करते हैं, पेनलाइज करते हैं कोलिजिव बिहेवियर को, ठीक है। सेकेंड मेजर क्या है, इन्फोर्समेंट एंड इन्वेस्टिगेशन। इसके थ्रू भी कोलिजन को कम किया जा सकता है। कंपटीशन अथॉरिटीज़ को ये पावर दी जाती है कि वो इन्वेस्टिगेट करें, ठीक है, कोलूजिव प्रैक्टिसेस को, ठीक है, गैदर करती हैं कंपटीशन अथॉरिटीज़ एविडेंसेस, कंडक्ट करती हैं मार्केट स्टडीज़ और एनालाइज करती हैं डाटा को, इंटरव्यू रेलिवेंट पार्टीज़ को करती हैं जो डिटरमाइन करते हैं कोलूजन है कि नहीं है, ठीक है। अगर कोलूजन मिलता है, ठीक है, किसी फर्म्स के दो फर्म या दो से अधिक फर्म के बीच में, तो अथॉरिटीज़ के पास इतनी पावर होती है कि वो लीगल एक्शन ले सकते हैं उनके अगेंस्ट जो फर्म इन्वॉल्व हैं कंक्लूजन कन्लूज कलूजन में, ठीक है, और उनके ऊपर फाइन दे सकते हैं, क्रिमिनल चार्ज लगा सकते हैं, ऐसा भी कर सकते हैं। ये सेकंड मेजर है, ठीक है। थर्ड मेजर है लीनेंसी प्रोग्राम्स, ठीक है। तो जो कंपटीशन अथॉरिटीज़ हैं वो लीनेंसी प्रोग्राम्स प्रोवाइड कर सकते हैं, जो इंसेंटिव देते हैं फर्म को कि वो फॉरवर्ड आगे आए और रिपोर्ट करे कि कल्यूजन हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो उसके एक्सचेंज में जो कंपटीशन अथॉरिटीज़ हैं वो क्या करती हैं, ठीक है, जो कोऑपरेशन और एविडेंस दे रही होती हैं उनको क्या करती हैं कि उन पे जो चार्जेस लगाने थे क्रिमिनल चार्जेस उनको रिड्यूस करती हैं और पेनल्टीज़ को भी कम करती हैं, जो उस लिनेंसी प्रोग्राम के थ्रू, ठीक है, रिपोर्ट करते हैं कि कौन कौन सी फर्म इन्वॉल्व हैं कलूजन में, ठीक है। तो लिनेंसी प्रोग्राम इंकरेज करती हैं सेल्फ रिपोर्टिंग और असिस्ट करती हैं कि कंपटीशन अथॉरिटीज़ को कि वो डिटेक्ट करें और प्रोसिक्यूट करें कोलूजिव बिहेवियर को, ठीक है। फोर्थ मेजर क्या है जो ख़त्म करता है कोल्यूजन को या कम करता है, वो है विजल ब्लोअर प्रोटेक्शन। ये क्या करता है, ये इंकरेज करता है इंडिविजुअल को उन्हीं की कोलूडिंग फर्म में कि वो रिपोर्ट करें इलीगल एक्टिविटीज़ की, ठीक है।
तो बहुत सारी जुरिस्डिक्शंस में, बहुत सारी कंट्रीज़ में विजिल ब्लोअर प्रोटेक्शन लॉज बने हुए हैं, ये लॉ प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है, जो इन्वॉल्व हैं, जहाँ एक्सपोज करते हैं, जो एक्सपोज करते हैं कोलूजिव फॉर्म ऑफ, ठीक है, कोल्यूजन को या रेटिलेट करते हैं उस कोल्यूजन को और ठीक है बताते हैं किसको, सरकारों को कि वहाँ पे कोल्यूजन हो रही है, ठीक है। तो ये ऐसे लोगों को इनकरेज किया जाता है और उसके उनको कुछ लीगल सेफगार्ड दिए जा सकते हैं विजिल ब्लोअर प्रोटेक्शन में, ठीक है। तो उसके बाद फिफ्थ होता है, फिफ्थ फॉर्म जो रिड्यूस करता है कोलिजन को वो है इंटरनेशनल कोऑपरेशन। इंटरनेशनल कोऑपरेशन में क्या होता है कि इसमें कोलिजन जो क्रॉस बॉर्डर इम्प्लीकेशंस में होता है, दो देशों, अलग-अलग देशों में अगर कोलिजन होता है दो अलग-अलग देशों की फर्म्स में, तो ठीक है, तो उसमें इसमें क्या दिया जाता है, इसको एड्रेस किया जाता है कंपटीशन अथॉरिटीज़ के द्वारा थ्रू इंटरनेशनल कोऑपरेशन। वो शेयर करती हैं एक देश दूसरे देश के साथ इंफॉर्मेशन और डिटेक्ट करता है और कम्बैट करता है कोलिजन इफेक्टिवली, कोलिजन को इफेक्टिवली। तो ये हमने डिस्कस किया आज कोलिजन, ठीक है, regulation of market, collusion and consumer behaviour और कंज्यूमर वेलफेयर, ठीक है, डिटेल तरीके से, सॉरी कंज्यूमर वेलफेयर है यहाँ पे, कोलिजन बिहेवियर नहीं, ठीक है। तो इसको डिटेल तरीके से हमने डिस्कस किया, ठीक है। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, क्योंकि कमेंट से ही हमें मोटिवेशन मिलती है हम नेक्स्ट वीडियो लाएं या नहीं लाएं। वीडियो अपने अंत तक देखिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में Telegram ग्रुप और चैनल का लिंक दे दूंगा, आप उसको भी फर्दर अपडेट के लिए ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपने हमारे चैनल INDEPTH को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको भी सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपने पहले वीडियोस नहीं देखे तो प्लेलिस्ट में जाकर उनको भी देख सकते हो। Thank you, thank you for watching this video.